Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। गाइस, आजकल गर्ल्स में, लेडीज में क्या होता है, फेशियल हेयर्स की प्रॉब्लम जो होती है ना, वो बहुत ज्यादा होती है। वो बहुत ही परेशान रहती है ना तो वो ब्लीच करा सकती हैं तो उन्हें जलन होती है, इतनी सेंसिटिव स्किन होती है कईयों की। और क्या होता है, अगर वैक्सीन कराती है तो पेन इतना ज्यादा होता है कि क्या करें कि उन्हें डर लगता है कि अब हमें वैक्सीन करानी पड़ेगी। तो गाइस, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन लेकर आई हूँ। वो क्या है कि आपको क्या करना है, घर की एक होम रेमेडी ऐसी है जिससे आपके फेशियल हेयर्स जो है धीरे धीरे सारे रिमूव हो जाएंगे और फिर आपके ज्यादा आएंगे भी नहीं, चाहे कितनी ही ग्रोथ क्यों ना हो। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए गाइस, ये हमने बनाया है। इसके लिए मैंने क्या किया है, ये मैंने लिया हाफ कप पानी लिया है, मैंने हाफ कप मिल्क लिया है, उसमें हाफ स्पून मैंने डाली है टर्मरिक। आपके पास अगर वाइल्ड टर्मरिक है वो भी ले सकते हैं, किचन की हल्दी है तो आप थोड़ी लीजिएगा। और इसके बाद मैंने डाला है हाफ स्पून शुगर। उसको डाल के हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, बॉईल आने दिया। जब वो आपका एक कप पानी थोड़ा सा कम हो जाए, थोड़ा सा ये गाढ़ा सा पड़ जाएगा, तब आपको इसको अपने एक बाउल में निकाल लेना है। ये देखिए मैंने निकाल लिया है। जब ये ठंडा हो जाएगा, ये अब हमारा ठंडा हो गया है, अब हम इसको यूज करेंगे और रेमेडी हमें कैसे बनानी है वह वो मैं अब आपको बताती हूँ। तो चलिए देखते देखते दोस्तों क्या करना है, आपको लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, इतना तो बनता है ना। तो चलिए कर दीजिए लाइक। और अब हम बनाएंगे इस रेमेडी को। आपको क्या करना है, आपको एक बाउल लेना है। वैसे तो हम इसमें भी मिक्स कर सकते हैं जो हमें मिक्स करना है, लेकिन ज्यादा है हम दूसरे बाउल में करेंगे ताकि हमारे थोड़ा सा गाढ़ा सा पेस्ट बन जाए। आपको क्या करना है, स्पून से एक बाउल में थोड़ा सा ले लेना है पहले, और अगर ये बच जाता है तो आप दो दिन बाद इसको फिर यूज कर सकते हैं, फ्रिज में रख दीजिए। ये हमने इतना ले लिया। अब इसमें मैं क्या डालूंगी, अब मैं इसमें डालूंगी बेसन। ठीक है, बेसन दोस्तों एक क्लींजर का भी काम करता है, हमारे फेशियल हेयर्स को रिमूव करने के लिए ये बहुत ही अच्छा एक सोल्यूशन है जिससे कि फेशियल हेयर्स हमारे हटेंगे। अब हम इसमें क्या डालेंगे नेक्स्ट, पील ऑफ मास्क। दोस्तों आप कोई सा भी पील ऑफ मास्क ले सकते हैं, चाहे ऑरेंज पील हो, चाहे पपाया हो, चाहे एलोवेरा जेल हो, कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने ये ले लिया। अब हमें ये इतना डालना है कि थोड़ा सा हमारा गाढ़ा सा जो मिक्सचर है वो बन जाए। ये आपको अपने आप ही देखना पड़ेगा, जो आपका मिक्सचर होगा ना वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए, उस हिसाब से आपको ये करना है।
तो गाइस देखिए ये हमारा कितना अच्छा सा बैटर बन गया है। ये देखिए हमारा जो बैटर है ये गाढ़ा सा होना चाहिए, ये जो हमने बनाई है रेमेडी, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको अपने क्लीन फेस पे अप्लाई करना है। अब मैं बिंदी जरा अपनी हटा लेती हूँ और अब हम इस पैक को अप्लाई करते हैं। फेस मेरा क्लीन है बिल्कुल। अब ये हम अपने फेस पे लगाएंगे, थोड़ी थिक लेयर लगाएंगे हम इसको। जहां आपके फेशियल हेयर्स है वहां पे थोड़ा सा मोटी सी लेयर लगाएंगे आप, यहाँ पे ये अपर लिप्स पे। देखिए दोस्तों मैंने थोड़ी मोटी सी लेयर लगाई है, आपको दिख रहा होगा थोड़ा मोटा मोटा लगाया है मैंने। दो तीन बार आप ब्रश को करके उसके ऊपर अप्लाई कीजिएगा। अब इसको आप कोई टाइम नहीं है लिमिट की कितनी देर तक रखना है, आपका ये मास्क पूरा सूख जाए तभी ये मास्क जो है अच्छे से उतरेगा और हम इसको अपवर्ड डायरेक्शन में उतारेंगे। तो अब मैं तब मिलती हूँ जब ये मेरा मास्क जो है सूख जाएगा। चुका है, आप देख रहे हैं। अब हमें क्या करना है, अपवर्ड डायरेक्शन में इसको ऐसे रब करते हुए हमें हटाना है। जब आप इसको अपवर्ड्स में रब करेंगे ना तो आपके फेशियल हेयर्स जो है वो रिमूव होंगे। ये देखिए हल्का सा ऐसा लगेगा आपको स्किन पे जैसे चींटी सी काट रही है, मतलब छोटे छोटे से ऐसे लगेगा, हल्का सा दर्द सा लगेगा, लेकिन आराम से निकल जाएगा। गाइस इसको ऐसे रब करेंगे ना ऊपर लिप्स के आपके सारे बाल हट जाएंगे। ये रब करते हुए ही हटाना है।
देखिए गाइस, ये हमने ऐसे रब करते हुए इसको हटाना है क्योंकि इसमें बेसन डला हुआ है तो पूरा पील ऑफ मास्क ऐसे नहीं उतरेगा, आपको रब करते हुए ही हटाना है। और ये देखिए मेरे यहाँ पे से फेशियल हेयर्स थे वो सारे निकल गए हैं। बाकी मैं आपको फेस अभी क्लीन करके दिखाऊंगी, तब आप देखिएगा। अब जो हमारा थोड़ा सा बचा है, अब मैं आपको फेस पानी से मुंह धो के दिखाती हूँ कि इसका रिजल्ट जो है वो कितना अच्छा है। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपना जो है मैं दिखा दिया था मास्क अपना उतार कर आपको ऐसे ही रब करते हुए उतार रहा है। बेसन होने के कारण इसमें मास्क ऐसे हमारा पूरा नहीं उतरेगा और फेशियल हेयर्स को हटाना है तो हम ऐसे रब करते हुए ही इसको हटाएंगे। मोटी लेयर लगानी है आपको और ऐसे ही रब करते हुए सूख जाए जब हटाना है। हल्का सा पेन होगा, बहुत हल्का सा, जैसे कोई चींटी ने काटा है, लेकिन कोई नुकसान नहीं होगा, स्किन आपकी रेड नहीं होगी। आप देखिए मेरे फेशियल हेयर्स आपको नहीं दिख रहे होंगे, ये देखिए आप, ये देखिए। हफ्ते में आप दो बार भी कर लेंगे ना, धीरे धीरे आपके फेशियल हेयर्स जो है बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। अपर लिप्स के हो, साइड में हो आपके, या चिन पे भी कईयों के होते हैं, बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। और आपके सबसे बड़ी बात है जो ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स होते हैं ना, वो भी इससे रिमूव होंगे और स्किन पे ग्लो भी आएगा। तो इसके बाद हमें क्या करना है, मास्क हमने हटा हटा लिया है, मुंह धो लिया है, फिर आप अपनी स्किन को हाइड्रेट जरूर करिए। कुछ भी लगा लेना, एलोवेरा जेल लगा लेना या किसी भी मॉइस्चराइजर से मॉइस्चराइज कर लेना। ऐसे करके आपको बस हल्का सा डैप डैप कर लेना है अपनी स्किन पे। और दोस्तों क्या करना है, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके फेशियल हेयर्स जो हैं कैसे हटे हैं, मुझे बताना जरूर प्लीज, मुझे मोटिवेशन मिलेगा। Thank you.